हेलो दोस्तों, मैं हूं दाऊद, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel medicine knowledge में। आज जानकारी लेंगे benadryl cough syrup के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूले, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, इस वीडियो में जानकारी लेंगे benadryl cough syrup के कंपोजिशन क्या है, इसके यूज़ बेनिफिट क्या है, इसके प्राइस क्या है, इसके डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों, बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें जिससे सही जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, benadryl cough syrup को Johnson and Johnson private limited company manufacturing करती है, जो 150 ml में आता है, जिसका प्राइस आप देख सकते हैं एक सौ अट्ठारह रुपये है। दोस्तों, यह कफ सिरप आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। दोस्तों, यह कफ सिरप आप देख सकते हैं मार्च 2021 में मैन्युफैक्चरिंग किया गया है, जिसका एक्सपायरी डेट आप देख सकते हैं फरवरी 2023 तक है। दोस्तों, इस सिरप को लेने से पहले एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डाइफेड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड के 14.08 mg, ammonium chloride 138 mg, sodium citrate 57.03 mg और इथेनॉल 0.26 ml drugs के कंटेंट मिले होते हैं। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके यूज़ और बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, यूज की बात करें तो अगर आपको खांसी है, ज़्यादा खांसी हो रही है, तो इस कंडीशन में आप benadryl cough syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर आपको सर्दी या गले में खराश है तो आप इस कंडीशन में भी इस benadryl cough syrup का यूज कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको एलर्जी के लक्षण जैसे आँखों से पानी आना, छींकें आना, बहती नाक और गले में खराश, जलन हो रही हो तो इन कंडीशन में आप इस benadryl cough syrup का यूज कर सकते हैं, जो उसे ठीक करता है। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके डोज के बारे में। दोस्तों, डोज की बात करें तो डोज पेशेंट के एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग होता है। दोस्तों, दो साल से पाँच साल तक के बच्चों को 2.5 एम एल सुबह, 2.5 एम एल शाम को दे सकते हैं। छः से बारह साल के बच्चों को 5 एम एल सुबह शाम दे सकते हैं। और दोस्तों, बारह साल से ऊपर के हैं तो 10 एम एल सुबह शाम दे सकते हैं। दोस्तों, बेहतर रिजल्ट के लिए आप डॉक्टर से संपर्क करके इस सिरप का इस्तेमाल करें, जिससे सही डोज आपको मिल सके। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर आपको इस सिरप से एलर्जी होने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ऐसे दोस्तों, इस सिरप से साइड इफ़ेक्ट बहुत कम देखने को मिलता है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो पेट में दर्द, नींद आना, चक्कर आना हो सकता है। ऐसी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी benadryl cough syrup के बारे में। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं। बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।